तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा एक्सपीरियंस बताता हूँ पोको X3 के बारे में, जो कि आज का कंपैरिजन ही है Dimensity 7200 versus Snapdragon 680। तो 680 आपको पोको X3 Pro में मिलेगा। अभी मैंने रिसेंटली विजिट किया था MI के सर्विस सेंटर पर, जहाँ की पोको X3 का रिपेयर होता है। तो उन्होंने बताया कि काफ़ी सारे केसेस देखने को मिले हैं पोको X3 Pro में, जिसकी उसका मदरबोर्ड डेड हो जा रहा है। कैमरा इशूज़ तो काफ़ी ज़्यादा है, मदरबोर्ड डेड का भी बहुत काफ़ी ज़्यादा नंबर है। एंड, uh, मेरे मैं यहाँ पे 3-4 सेंटर है, मतलब क्लोजेस्ट क्लोज सेंटर मैं विजिट किया, वहाँ सब जगह यही है, पोको X3 Pro में मदरबोर्ड का काफ़ी इशू देखने को मिल रहा है। तो Snapdragon 860 रिकमेंडेड प्रोसेसर है, बट पोको X3 Pro मत लीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव और आप देख रहे हैं Tech Room. अब बात करते हैं यहाँ पे अनाउंस डेट की। यहाँ पे अनाउंस डेट में स्नैपड्रैगन थोड़ा पुराना प्रोसेसर है, अप्रैल 2019 में अनाउंस किया गया था, जबकि डायमेंसिटी फरवरी 2023 में अनाउंस किया गया था। क्लास की बात करें तो यहाँ पे एक मिड रेंज आता है, जबकि स्नैपड्रैगन एक फ्लैगशिप लेवल क्लास प्रोसेसर है। मॉडल नंबर में डायमेंसिटी का मॉडल नंबर MT6886 है, स्नैपड्रैगन का SM8150AC है। एंड TDP की बात किया तो यहाँ पे डायमेंसिटी 8 वाट बेस्ड है, स्नैपड्रैगन 6 वाट बेस्ड है। Instagram पे फॉलो जरूर कीजिएगा, जो वीडियोस यहाँ पे अवेलेबल नहीं होते उसका भी मैं वहाँ पे रील्स दे देता हूँ ताकि आपको आइडिया लग जाए। ज़्यादातर बेंचमार्क एंड कंक्लूजन देता हूँ, तो फॉलो जरूर कीजिएगा ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। एंड पोस्ट भी उधर देता रहता हूँ जो भी लेटेस्ट प्रोसेसर आया एंड बाकी चीज़ों की भी। तो बात करते हैं आर्किटेक्चर की। दोनों ही प्रोसेसर ऑक्टा कोर दिए गए हैं। डायमेंसिटी में यहाँ पे मिलेगा two core two point eight Cortex A seven hundred and fifteen, बाकी six core two gigahertz clock Cortex A five hundred and ten देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन में यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस है, first core two point nine six Cortex A seventy six, three core two point four two Cortex A seventy six, last four core one point eight Cortex A seventy five नहीं कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव है। तो यहाँ पे जो कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स का नंबर तो बेटर है, बट कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स थोड़ा पीछे है कॉर्टेक्स ए सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टीन से। यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी बेटर है, टू पॉइंट नाइन सिक्स गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है, टीडीपी भी सिक्स what काफ़ी अच्छी है। तो परफॉर्मेंस के मामले में दोनों ही जो प्रोसेसर हैं उसमें से अभी जो डायमेंसिटी थोड़ा बेटर दिखने को मिला है। अगर सिमिलर कॉन्फ़िगरेशन लास्ट तक रहेगा तो डायमेंसिटी बेटर रहेगा। लास्ट में conclusion, three D benchmark, Antutu, Geekbench ये सब भी बताने वाला हूँ, और कौन सा प्रोसेसर आपको लेना चाहिए ये भी बताने वाला हूँ। सीपीयू फ्रीक्वेंसी की बात करें तो यहाँ पे जो डायमेंसिटी है 2800 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है, जबकि स्नैपड्रैगन का प्राइमरी कोर 2960 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है। तो परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेटर हो जाती है स्नैपड्रैगन में। एंड फैब्रिकेशन की बात करें तो जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन उतना बेटर बनता है वो प्रोसेसर। तो यहाँ पे डायमेंसिटी 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है, स्नैपड्रैगन वहीं 7 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ है। यहाँ पे 5 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ ट्रिपल एट आया था, उसका भी कंपेरिजन सेवन सेवन हंड्रेड टू थाउजेंड के साथ है, मतलब Dimensity seven two double zero के साथ है। तो आपको आई बटन में भी मिल जाएगा, देखिएगा जरूर, आपको आइडिया लगेगा कि कौन सा प्रोसेसर कितना बेटर है।
एंड अब बात करते हैं यहाँ पे ग्राफिक्स की। ग्राफिक्स में जो जीपीयू है डायमेंसिटी में मिलेगा Mali G six hundred ten M C four का आर्किटेक्चर वॉल हॉल टू है। स्नैपड्रैगन में मिलता है एडनो सिक्स फोर्टी। लास्ट अगर आपको याद हो सेवन सेवेंटी एट जी में मिलता था एडनो सिक्स फोर्टी टू एल, ये थोड़ा वीक था। बाकी यहाँ पे सिक्स फोर्टी उससे जनरेशन में थोड़ा पीछे है, लेकिन इसका ग्राफिक सपोर्ट काफ़ी बेटर है। एंड यहाँ पे इसका आर्किटेक्चर एडनो सिक्स हंड्रेड है। एंड यहाँ पे बात की जाए फ्रीक्वेंसी की तो Dimensity one thousand one hundred and thirty support करेगा, Snapdragon सिक्स सेवेंटी फाइव मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड सपोर्ट करता है। फ्लोटिंग पॉइंट्स में यहाँ पे डायमेंसिटी का सपोर्ट वन थाउजेंड क्रॉस करेगा, स्नैपड्रैगन भी वन थाउजेंड क्रॉस करने वाला है, वन थाउजेंड थर्टी सेवन का स्पीड रहता है। मेमोरी टाइप सपोर्ट में जो रैम टाइप सपोर्ट है डायमेंसिटी का L P D D R five U F S के साथ जो इसमें थ्री पॉइंट वन का कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है, quad channel L P D D R five है, फ्रीक्वेंसी इसकी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की है। स्नैपड्रैगन में L P D D R four X है, RAM frequency two thousand one hundred thirty three megahertz है। एंड स्टोरेज की बात किया तो यहाँ पे यू एफ एस थ्री पॉइंट वन का कॉन्फ़िगरेशन दोनों में दिया गया है। Gaming की बात किया तो Gaming में डायमेंसिटी का डेटा मैंने वीवो वी ट्वेंटी सेवन से लिया है, स्नैपड्रैगन का पोको एक्स थ्री प्रो से लिया है। तो अभी फिर से बोल रहा हूँ कि मदरबोर्ड का काफ़ी इशू है, तो पोको एक्स थ्री प्रो का अभी मत लीजिएगा या फिर फ्यूचर में भी पूछ लीजिएगा जो भी चल रहा हो। यहाँ पे बात किया, यहाँ पे पबजी मोबाइल के sixty sixty H D R ultra support मिलेगा, ग्राफिक सपोर्ट में सिक्सटी सिक्सटी वेरी हाई के साथ मैक्स सपोर्ट मिलेगा स्नैपड्रैगन में, जबकि डायमेंसिटी में वेरी हाई के साथ वेरी हाई पे गेम प्ले होगी, क्योंकि यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन दिया गया है एडनो सिक्स फोर्टी के साथ थोड़ा बेटर ऑप्टिमाइज करके दिया गया है गेम्स में। एंड यहाँ पे जो वीडियो कैप्चर है, वीडियो कैप्चर में स्नैपड्रैगन फ्लेक्सिबल क्लास का आता है, इसमें four K one twenty F P S का ऑप्शन दिया गया है वीडियो कैप्चर में, एंड प्लेबैक में एट के थर्टी एफ एस का, बाकी डायमेंसिटी में फोर के थर्टी एफ एस का ऑप्शन मिलता है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन में भी यहाँ पे स्नैपड्रैगन काफ़ी बेटर है, three thousand eight hundred fourteen to two thousand one hundred and sixty pixels का मैक्सिमम सपोर्ट कर सकता है। एंड एन पी यू की बात किया तो हेक्सागन सिक्स नाइन्टी मिलेगा स्नैपड्रैगन में, एंड डायमेंसिटी मिलेगा MediaTek A P U six fifty. Connectivity की बात करते हैं तो कनेक्टिविटी यहाँ पे जो फाइव जी सपोर्ट करेगा प्रोसेसर वो डायमेंसिटी क्लियर सपोर्ट करता है। स्नैपड्रैगन सिक्स एटी देखिए आप जाइएगा क्वालकॉम की वेबसाइट पे, वहाँ पे मिलेगा कि ये फाइव जी सपोर्ट करता है, पर पोको एक्स थ्री प्रो नहीं करता है, एंड इसका मदरबोर्ड भी डेड है। एंड यहाँ पे बात किया फोर जी सपोर्ट की तो डायमेंसिटी एल टी के ट्वेंटी वन के साथ आएगा, स्नैपड्रैगन में एल टी के ट्वेंटी आता है। ब्लूटूथ फाइव पॉइंट थ्री and five point one की टेक्नोलॉजी होगी, वाईफाई सिक्स एंड वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिल जाता है। बेंचमार्क Geekbench बता रहा हूँ, यहाँ पे जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस है डायमेंसिटी का एट फिफ्टी है, स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी सेवन, थोड़ा बहुत डिफरेंस है परफॉर्मेंस के मामले में। एंड मल्टी कोर की बात की डायमेंसिटी का टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड स्कोर आएगा, स्नैपड्रैगन का two thousand five hundred and ninety one आता है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस में स्नैपड्रैगन थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस देगा। एंड अगर Antutu की बात किया तो यहाँ पे Antutu में डायमेंसिटी का स्कोर सिक्स लाख क्रॉस करेगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर फाइव लाख सेवेंटी वन, मतलब क्लोज है सिक्स लाख के। तो आपको जो परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी वो बेटर है डायमेंसिटी में, क्योंकि इसमें आपको लेटेस्ट कॉर्टेक्स भी मिल रहा है, एट what T D P भी है, four nanometer technology, L P D D R five RAM है, U F S three point one storage है, quad channel L P D D R five है, एंड इसका जो फ्रीक्वेंसी है वो भी बेटर है। वहीं बात किया थ्री डी बेंचमार्क स्कोर की, तो जो ग्राफिक्स टेस्ट के लिए बना होता है Dimensity four thousand plus score करेगा, इसमें माली जी सिक्स हंड्रेड एंड टेन मिलता है। वहीं स्नैपड्रैगन में एडनो सिक्स फोर्टी दिया गया है, इसका थ्री डी मार्क काफ़ी बेटर है, लास्ट इसके सिक्स फोर्टी टू एल से भी बेटर है, इसका स्कोर थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड and six है, ये काफ़ी अच्छा स्कोर है, इसमें आपको Gaming भी काफ़ी बेटर देखने को मिलेगी।
एंड अब बात करते हैं कंक्लूजन की कि कौन सा प्रोसेसर आपको लेना चाहिए। देखिए सीपीयू परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो Dimensity 57 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर 58 होगा। परफॉर्मेंस के मामले में आपको स्नैपड्रैगन थोड़ा सा बेटर देखने को मिल सकता है कहीं कहीं, लेकिन रिकमेंडेड है कि आप डायमेंसिटी की तरफ अभी जाएं परफॉर्मेंस के मामले में। वहीं गेमिंग की बात करें तो Dimensity 55 स्कोर करेगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर भी 55 होगा। दोनों ही प्रोसेसर गेमिंग के मामले में सेम स्कोर करेंगे, एक में आपको बेटर ग्राफिक्स थोड़ी सी देखने को मिल जाएगी एंड एक में आपको स्टेबिलिटी थोड़ी सी देखने को मिल जाएगी। एंड अब बात करते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ की, तो बैटरी लाइफ डायमेंसिटी का बेटर होगा, 93 स्कोर करेगा इसलिए क्योंकि ये 4 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बेस्ड प्रोसेसर है। वहीं स्नैपड्रैगन आपको 7 नैनोमीटर बेस्ड देखने को मिलेगा, इसमें 77 स्कोर आता है। लास्ट कंक्लूजन सारा बताता हूँ कंक्लूड करके। देखिए जो डायमेंसिटी से मैं 63 स्कोर देता हूँ, स्नैपड्रैगन को 60। बेटर परफॉर्मेंस आपको डायमेंसिटी में देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन भी एक काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस वाला प्रोसेसर है। अगर आपको एक हाई एंड वाला काम चाहिए तो तभी दोनों प्रोसेसर की तरफ आप जाएंगे, डेफिनेटली सी बात है। लेकिन इस दोनों से आपको लेना कौन सा चाहिए, better configuration and better optimization आपको Snapdragon 860 के साथ देखने को मिलेगा। एंड इसमें थोड़ी हीटिंग की इशू भी कम है 7200 के कंपेरिजन में। लेकिन पोको एक्स थ्री प्रो मत लीजिएगा, किसी दूसरे फ़ोन के साथ आप ट्राई कीजिए Snapdragon 860 जिसमें भी आता हो, वो उसमें आपको स्नैपड्रैगन काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस निकाल के देगा, लेकिन पोको एक्स थ्री प्रो मत लीजिएगा। आप इन दोनों प्रोसेसर में से कोई प्रोसेसर लेने वाले हैं तो बताइएगा ज़रूर कौन से स्मार्टफोन पे ले रहे हैं, ताकि और लोगों की भी हेल्प हो। आप वो लोग आपसे डायरेक्ट वहीं पूछ लिया करेंगे कि कैसा फ़ोन है, बाकी E T C E T C. और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो। एंड Instagram पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.